प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कुछ नए टैलेंट्स की। हम इस जनरेशन में मौजूद हैं जहाँ पे ओ जी, मिलेनियम और जेंजी को हम प्रमोट कर रहे होते हैं और एक नया ट्रेंड सब चीज़ों का आ रहा है, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो हमेशा रहती हैं और हमेशा रहनी चाहिए, वो है स्पोर्ट्स के हवाले से। हमारे साथ कुछ स्टूडेंट्स मौजूद हैं जो कि काफ़ी बासलाहियत हैं, उनसे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में इस टाइम वाफिया खालिद, जो कि नेशनल वेट लिफ्टर हैं, नेशनल बॉक्सर हैं अदीन दाऊद, नेशनल स्विमर हैं आयशा उमर शफ़ी। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब?
वालेकुम सलाम। जी,
पहली बात तो बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आने के लिए आप तीनों का।
thank you.
और सेकेंडली ये कि जो सवाल है मेरा सबसे है और वो ये है, क्या मोटिवेशन मिली कि स्पोर्ट्स में आना है?
कुछ भी नहीं, शुरू से ही स्पोर्ट्स थी करनी के कुछ ना कुछ करते रहना है पढ़ाई के अलावा भी। तो बस फिर यूनिवर्सिटी आने के बाद ज़्यादा एक्सपोजर हुआ तो Weight Lifting की तरफ चली गई और Weight Lifting करना शुरू कर दी। और फिर देखा कि Weight Lifting में भी लड़कियां बहुत ज़्यादा हैं, कंपटीशन है, तो फिर उस कंपटीशन को बीट करने के लिए मैं कहा चलो मैं भी कर लेती हूँ।
घर वालों को कैसे कन्विंस किया वाफिया,
घर वालों को पहली दफ़ा तो शौक हुआ कि क्या Weight Lifting, ये तो लड़के करते हैं, तुमने क्या करना है, तुमने कौन सी बॉडी बनानी है।
क्या करना है एग्जैक्टली?
तो फिर बस वो मान गए। फिर थोड़ी सी हुआ कि कर लोगी, मैंने कहा हाँ हाँ कर लूँगी।
तो फिर उसके बाद देखिए ना, हम एक हमें कहा जाता है हम सिन्फ़ नाजुक हैं, थोड़ा सा हम थोड़ा सेंसिटिविटी की तरफ रहते हैं, तो Weight Lifting तो एक चैलेंजिंग एक गेम है जिसे स्पोर्ट्स कह सकते हैं, तो इसको कैसे मैनेज करती हैं?
हम्म नाजुक अपने आप को तो नहीं मैं कहूँगी क्योंकि अब तो Weight Lifting करती हूँ, तो अब तो Weight Lifting कर लेती हूँ, तो नाजुक अपने आप को नहीं कहूँगी।
<laughs> आप तो स्ट्रॉन्ग है माशाल्लाह।
हाँ, वो बीच में कुछ जो लड़कियाँ होती हैं ना, वो कहती हैं कि हम बहुत नाजुक हैं, हमसे तो बोतल उठा के नहीं रखी जाती।
<laughs> तो फिर क्या स्टार्टिंग में प्रॉब्लम हुई थी कोई इंजरी वगैरह? क्योंकि आदत नहीं, यूज टू नहीं होते ना, हम वार्म अप नहीं होते हैं हम इतने,
हम्म, मेरा घुटना लॉक हो जाता था, लेकिन फिर उसके बाद सब कुछ एक नॉर्मल रूटीन में आता गया कि अब रोज़ प्रैक्टिस करनी है, रोज़ जाना है। और फिर Weight Lifting तो ऐसे थी जैसे मतलब अब कर लेनी है तो बस कर लेनी है।
जैसे you know आम सी बात है ये तो मैं कर लूँगी।
हाँ, अब तो उठा के <laughs> फेंक दे।
अच्छा मुझे बताइए, इसमें कोई Weight Lifting में कुछ वेट होते हैं, कितने मिनिमम वेट जो है मैक्सिमम आप उसको फिर लिफ्ट कर लेती हैं?
अ, मैंने फिफ्टी फाइव स्नैच की थी और जो क्लीन एंड जर्क थी वो फिफ्टी सेवन की थी शायद।
okay.
तो टोटल था कोई, मुझे याद नहीं आ रहा मेरा टोटल बेस्ट क्या था नेशनल में।
अच्छा, आप नेशनल वेट लिफ्टर है, पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं एक तरह से, तो मुझे बताइए कोई मुश्किलात या स्टार्टिंग में ऐसे कुछ देखने को मिला कि स्ट्रैटेजिक सही नहीं है, स्पोर्ट्स में इस तरह से सपोर्ट नहीं करते हैं?
आ, नहीं, मतलब मेरी यूनिवर्सिटी ने तो बहुत अच्छे से सपोर्ट किया, हमें फैसिलिटेट किया अच्छे कोचेज़ से, और इवन दो मुझे स्कॉलरशिप भी मिली हुई है मेरी एजुकेशन पे, और सारे कोचेज़ ने भी इतना नहीं देखा कि मैं लड़की हूँ तो मुझे ऐसा नहीं किया कि वाफ़िया है लड़की है क्या ही कर लेगी। सब ने बहुत सपोर्ट किया मुझे, मेरी मेरी मैम सादिया ने बहुत सपोर्ट किया हमेशा के वाफ़िया कर लोगी जो है बस कर लोगी।
ये तो बहुत अच्छी बात होती है। हम मुझे लगता है कि दो से तीन ही लोग होते हैं जो ज़िंदगी में आपको अगर सपोर्ट करते हैं ना तो आप बहुत आगे जाते हैं। एक तो स्पेसिफिकली आपके घर वाले, उसमें स्पेसिफिकली फादर होते हैं, उसके बाद आपका कोई इदारा, स्कूल, यूनिवर्सिटी या कोई टीचर अच्छा मिल जाए, मेंटोर अच्छा मिल जाए ना, तो आप बहुत आगे जाते हैं।
पेरेंट्स।
और ये बात जो है ना, ये हकीकत है। अब हम आते हैं ईशा की तरफ। ईशा, आप स्विमर हैं माशाल्लाह से, तो कैसा लगता है स्विम करते हैं? <laughs> सवाल थोड़ा वियर्ड है, but how it is.
Swimming अब मेरा पैशन है। मैं पाँच साल की थी तब से ही मैं Swimming कर रही हूँ। तो अब तो अब तो मुझे लगता है उठते बैठते खाते सोते उठते मेरा यही है कि Swimming करनी है।
Wow,
और मुझे लगता है सबसे ज़्यादा मुझे प्यार अब Swimming से है और मेरा सबसे ज़्यादा टाइम भी दिन Swimming में ही लगता है।
तो पैशन बन गया हुआ है ना एक तरह का।
जी।
पाँच साल की उम्र से अगर आप कर रही हैं तो फिर इसको परसू करना और प्रॉपरली इसको करियर के तौर पर कैसे स्टार्ट किया,
जब मैं पाँच साल की थी तब मेरे पेरेंट्स का बहुत शौक़ था कि मैं Swimming करूँ, ऑल्दो तब मुझे पानी से बहुत डर लगता था, लेकिन उनके शौक़ की वजह से मैंने Swimming शुरू की। उसके बाद डिफरेंट इवेंट्स थे, उनमें मैंने पार्टिसिपेट करना शुरू किया, तो उसकी अचीवमेंट से मुझे एक पुल मिलता था कि ये और करना है, और मुझे एक था कि मुल्क को मुझे रिप्रेजेंट करना है।
रिप्रेजेंट करना है?
तो इस वजह से फिर जब मैं यूनिवर्सिटी में आई तो मुझे मेरी यूनिवर्सिटी ने काफ़ी सपोर्ट किया, क्योंकि मैं एक ही स्विमर हूँ जो रिप्रेजेंट कर रही है एफ सी को इस वक्त। और मुझे मिस सादिया ने और मेरी जो सारे कोचेज़ हैं उन्होंने बहुत सपोर्ट किया, और उन्होंने कभी भी मेरे अलग नहीं किया कि मैं लड़की हूँ या मैं एक ही हूँ तो मुझे ट्रेनिंग ना मिले या कुछ, तो काफ़ी सपोर्ट और पेरेंट्स की सपोर्ट से मैं
ईशा, ये बहुत अच्छा पॉइंट जो है आपने खुद ही रेज कर दिया एक तरह से। जब हमें लगता है कि कोई एक है, दूसरे लोग नहीं आ रहे हैं उसमें कैजुअलिटी में, तो नहीं सपोर्ट किया जाता उस तरह से, ट्रेनिंग, लैक ऑफ ट्रेनिंग हो जाता है या लैक ऑफ इंटरेस्ट कह देते हैं, ठीक है ओके, लेकिन अगर उस चीज़ को आगे लेकर चल रहे हैं आपके पैशन की बुनियाद पर, तो ये बहुत अच्छी बात है। और क्रेडिट देना तो ये बिल्कुल एक अच्छी बात है, ये देना भी चाहिए जो उस्ताद होते हैं स्पेसिफिकली।
जी जी
अच्छा, मुझे बताएं कि जब आप पानी से तो आप कह रही हैं कि पहले डर लगता था, अब तो बिल्कुल ही यूज टू फ्रेंडली हो गए हुए हैं ना, तो हम कहा जाता है कि आप एक तरह से स्ट्रेसफुल हो तो आप अगर पानी में जाएं तो ये चीज़ें रिलैक्समेंट आपका ले जाती हैं, तो ये करती हैं हेल्प उसमें, थेराप्यूटिक समथिंग?
जी ये होता है। और जब भी मुझे जब भी मुझे कोई लाइफ में कोई स्ट्रेस हो या मेरी स्टडीज़ में या कुछ भी, तो मैं दो तीन घंटे पानी में ज़रूर गुजारती हूँ और वो सारी जो वरीज़ वगैरह हैं, मुझे लगता है वैसे ये थोड़ा साइकोलॉजिकली होता है कि हमें लगता है कि Swimming से हमारी वरीज़ ख़त्म हो जाती हैं, लेकिन अब मुझे उसमें जी, और एक आपको साइकोलॉजिकली एक सुकून आपके माइंड को मिलता है, तो I think इस वजह से।
डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं हम बेसिकली किसी भी चीज़ से। बिल्कुल ऐसे। अच्छा, आप नेशनल एक तरह से स्विमर हैं, तो मुझे बताएं कि, कि इसमें कोई टारगेट होता है कि इतने टाइम में आपने इसको क्रॉस करना है समथिंग?
जी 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 हमारे डिफरेंट इवेंट्स होते हैं, फोर स्ट्रोक्स होते हैं Swimming में, free style, breast stroke, butterfly और बैक स्ट्रोक, और डिफरेंट इवेंट्स होते हैं और इसमें बेस्ट टाइम्स होते हैं और जिसका टाइम ज़्यादा अच्छा होता है उसको वो पोजीशंस मिलती हैं फिर उस तरह।
ओके, एग्जैक्टली सही। अब हम आते हैं अदीन की तरफ, कैसी हैं आप?
ठीक ठाक, आप सुनाएं।
जी अच्छा, मुझे बताएं कि आप तो टोटली डिफरेंट ना boxing की तरफ आ गए हैं आप, तो मुझे बताइए ये करियर कैसे परसू किया? आप भाइयों पे आजमाती थी?
हाँ, नहीं नहीं, बिल्कुल भी नहीं। आ, मैंने शुरू किया था, मुझे बस शौक था बचपन से। मुझे काफ़ी लड़कों वाले शौक ही रहे हैं बचपन से। तो वहाँ से फिर मैंने जिम्स भी शुरू किए थे यूनिवर्सिटी से पहले। तो मुझे थोड़ा आइडिया था, मैंने किक बॉक्सिंग वगैरह की हुई थी पहले, तब वो मैं लड़कों के साथ ही करती थी जिम में। तो फिर।
ठीक हो गया। अच्छा, मुझे आप बताएं आप कि खाने का ख़्याल तो मेरा ख़्याल है शुरू हो गया होगा अपना, डाइट प्लान तो हमारी तरह नहीं होगा, जंक वगैरह इन सब चीज़ों से तो परहेज़ करते होंगे आप लोग फिट रहने के लिए, तो क्या डाइट प्लान यूज़ करती हैं?
अंडे ज़्यादा खाने पड़ते हैं, प्रोटीन ज़्यादा लेनी पड़ती है, कैल्शियम दूध ज़्यादा पीना पड़ता है और देखना पड़ता है कि हड्डियाँ कमज़ोर ना हो जाएं क्योंकि वेट उठाना होता है तो ज़्यादातर नीचे वाली हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं आपके घुटनों वगैरह की, तो कैल्शियम का और प्रोटीन का इंटेक ज़्यादा रखना पड़ता है।
तो इसको फिर परसों कर लेती हैं, खा पी लेती हैं जो कहा जाता है, क्योंकि हम चूज़ी होते हैं ना हल्के से।
हाँ, तो अब अब तो एक लाइफ का रूटीन बन गई है कि अच्छा ये खाना है क्योंकि अब करनी है तो फिर खाना है।
सही है। आप क्या करती हैं ईशा?
हमारे भी प्रोटीन्स, कैल्शियम, एग्स, मीट ये हमने ज़्यादा खाना होता है और जंक वगैरह पे बिल्कुल कट डाउन होता है।
कट डाउन हो गया हुआ है, तो चीट मील में क्या करती हैं?
चीट मील बहुत कम अब हमारे होते हैं, आ, लेकिन ज़्यादा अब एक ये लाइफस्टाइल सा बन गया है तो अब वो उस चीज़ की आदत है।
तो ये तो एक बहुत अच्छी बात है ना, एक तरह से एक लाइफस्टाइल आपका मेंटेन हो गया हुआ है।
जी जी।
अच्छा, मुझे बताएं कि आपने जैसे कि स्टार्टिंग में कहा कि आपकी यूनिवर्सिटी आपको, इदारा आपको बहुत सपोर्ट कर रहा है, आपके टीचर्स बहुत सपोर्ट कर रहे हैं, और ये बहुत सी यूनिवर्सिटीज़ में देखा मैंने नहीं होता है इस तरह से, आपको एक हद तक किया जाता है, इस तरह से आगे नहीं लेकर आया जाता। आप यहाँ पे बैठे हुए हैं तो आपकी यूनिवर्सिटी की वजह से, आपके टीचर्स की वजह से कि हमारे स्टूडेंट्स को रिकग्निशन मिले और वो आगे जाएँ, लोग उनको देखें और पहचानें एक तरह से, तो एक बहुत बड़ा पॉजिटिव एक किरदार है। तो आप थोड़े से मेंटली भी स्टेबल रहते हैं उस हवाले से। तो एक क्रिश्चियन यूनिवर्सिटी है, तो इसमें हम देखते हैं कोई डिफरेंस आपको एस्पेक्ट देखने को मिला हो कि माइनॉरिटीज़ को हम आगे ना जाने देते हों किसी स्पोर्ट में, कोटा में, तो ऐसा कभी हुआ है कोई?
नहीं, हमारी यूनिवर्सिटी में बिल्कुल इक्वालिटी दिखाई जाती है। क्रिश्चियन यूनिवर्सिटी है लेकिन क्रिश्चियंस को और मुसलमानों को बिल्कुल इक्वली रख के जाया जाता है। अगर किसी एक को अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं तो हम दूसरे को भी देते हैं। मतलब अगर इंटर यूनिवर्सिटी के लिए लेवल पर सबको लेके जाना होता है ना, ये नहीं देखा जाता कि क्रिश्चियन है या मुसलमान है।
वो एक लड़की है या कोई लड़का है, वो सबको एक साथ लेके चलते हैं।
नहीं, ये बहुत अच्छी बात है लिटरली कि अगर आपको इसी चीज़ को, और ये चीज़ें शो हो जाती हैं, एक स्पोर्ट्समैनशिप अगर देखी जाए, लीडरशिप क्वालिटी देखी जाए, जहाँ पे सिर्फ आपका पर्पज़ ही सिर्फ बच्चों को आगे लेकर जाना हो, तो फिर हम ये नहीं देखते हैं कि किस तबके से, किस कम्युनिटी से, किस फ़िरका से आपका ताल्लुक़ है। तो ये सवाल सिर्फ इसलिए था कि हम कोई भी यूनिवर्सिटी या किसी से भी हैं, कहीं ना कहीं हर बंदा हर नेचर का नहीं होता, हर टीचर सेम उसका नहीं होता, तो कहीं ना कहीं हमको लगता है कि आ, कोई फ़र्क आ जाता है, लेकिन ये बहुत अच्छी बात है। तो मुझे बताएं, अब इसको पाँच साल के बाद कहाँ देखती हैं ख़ुद को, कहाँ जाने का इरादा है?
प्रोबेबली Weight Lifting को परस्यू करना है आगे और फिर इंटरनेशनली मैं चाहती हूँ कि मैं परस्यू करूँ Weight Lifting और इंटरनेशनली जैसे अरशद नदीम है, उसने पेरिस में किया है, तो मैं भी चाहती हूँ कि मेरा भी इस तरह एक नाम हो पेरिस वाले में।
ओलंपिक्स में? तो ये अच्छा, मुझे बताएं कि जब आप देख रही होंगी उनको तो एक अंदर से एक स्पोर्ट्समैनशिप होता है ना कि बहुत अच्छा लग रहा होता है, एक अंदर से एक जज्बा आ रहा होता है।
हम्म ऑब्वियसली वो पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहा था तो कुछ ज़्यादा ही होता है कि हाँ, पाकिस्तान के लिए कुछ मिला है, पाकिस्तान को कुछ मिला है।
एग्जैक्टली, हम सबको लगता है कि वो हमारी अचीवमेंट है, ऐसा लगता है ना कि वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो उनकी अचीवमेंट है।
हम्म।
आप क्या चाहती हैं ईशा, नेक्स्ट आप क्या करने का इरादा है?
अभी आ, मुझे है कि मैं नेशनल में गोल्ड लूँ और उसके बाद मैं इंटरनेशनल जाऊँ। जैसे अभी हमारी स्विमर जनारन अभी गई थी ओलंपिक्स में और उसने पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया था, तो मैं भी चाहती हूँ कि मैं उस लेवल तक जाऊँ इंशाअल्लाह।
इंशाअल्लाह ज़रूर जाएंगे आप लोग जिस तरह से एफर्ट कर रहे हैं। तो मुझे तो बाकी जो हम गुफ्तगू हैं वो ब्रेक के बाद करते हैं और गुफ्तगू जारी रहेगी, मगर इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। Thank you. Welcome back everyone. गुफ्तगू का सिलसिला वहीं से जारी करते हैं, बात करते हैं अदीन से जो कि नेशनल बॉक्सर हैं। अदीन, मुझे बताएं कि जैसे कि मैंने आपसे पूछा कि घर से आपने कहा बचपन से ही था, भाइयों के साथ तो नहीं ये स्टार्ट किया, और फिर इसको कैसे लेकर चले, कैसे पता चला कि मैंने इसको करियर में लेकर चलना है?
क्लियर कट डिसीजन नहीं था मेरा। I found coach हमारा जो एफ सी में है, उनका नाम है sir Ballu.
Okay,
Sir Ballu is awesome, ठीक है। तो Sir Ballu was the one who actually उन्होंने मुझे कहा है कि ओ तुम कर लोगी, तुम्हारा वेट भी कम है, छोटी कैटेगरी में आओ और बस जाओ। Because मैं नहीं जाना चाह रही थी एक्चुअली, मैं चाह रही थी कि मैं थोड़ी और ट्रेनिंग कर लूँ अभी, because मैंने दोबारा से थोड़ी देर पहले ही शुरू किया था। तो Sir Ballu was the one who made it into a career, I would say.
तो आप जैसे कह रही है कि वेट कम होना ज़रूरी होता है इस पे?
वेट कैटेगरीज होती हैं, तो मैं हूँ फिफ्टी से नीचे वाले कैटेगरी में।
ओके,
आपका वेट होता है before you go and fight, and if आपका वेट ऊपर नीचे है so you don't qualify and you can not fight, या आपकी वेट कैटेगरी फिर चेंज हो जाती है। और वेट कैटेगरी के हिसाब से आपके चांसेस ऑफ विनिंग या आपने किस तरह का फाइट करना है वो डिपेंड करता है।
सही हो गया। तो आप भी अपनी फिर डाइट का ख्याल रखते होंगे, क्योंकि आपको तो यहाँ आप नेचुरली भी कुछ लोग होते हैं उनका मेटाबॉलिज्म इतना अच्छा होता है कि जो मर्जी खाए वेट ही नहीं बढ़ता, ऐसा है कोई सीन?
डेफिनेटली <laughs> Uh, ऐसा एक हद तक है, मेरा वेट uh, ज़्यादा होने का इतना इशू नहीं होता, बट आपको अपनी डाइट अच्छी रखनी पड़ती है ताकि आप वीक ना हो जाओ।
You know वो तो जनरली स्पोर्ट्स में होता ही है।
तो नेशनली पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करके कैसा लगा? आपके अगेंस्ट पे कौन था?
मेरे अगेंस्ट में पहले यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर की कोई एक बच्ची थी, उसके साथ बहुत अच्छी फ़ाइट थी, उसने मेरे नाक से खून भी निकाला था, मुझे याद है।
भल्ला।
<laughs> आ, उसके बाद मेरा दूसरा मैच था, आ, वो मुझे एग्जैक्टली याद नहीं वो बच्ची कौन सी यूनिवर्सिटी से थी, पर वो भी बहुत अच्छा था। और मुझे याद है जब मैं निकली थी जीत के फाइट, तो मिस सादिया ने मुझे बस स्टेज से ही उठा के तो बस घुमा रही थी और वो बहुत अच्छा सीन था। <laughs>
एक विनिंग जो होता है ना वो तो सीन ही और होता है कि हम हर चीज़ भूल जाते हैं जो भी उस टाइम हुआ हो ना स्पोर्ट में।
या या या
तो ये तो बहुत एक अच्छी बात होती है। तो मुझे बताएं कि आप लोग स्टडी के साथ साथ इन चीज़ों को कैसे मैनेज करते हैं? यूनिवर्सिटी स्पोर्ट तो कर ही है, जी पी ए तो मैनेज नहीं करती होगी ना ऑब्वियसली।
बिल्कुल
तो वाफ़े आपका नाम बड़ा अच्छा है स्पेसिफिकली, मैं भूल जाती हूँ। <laughs> तो मुझे बताइए कि ये कैसे मैनेज करती हैं फिर?
बस करना पड़ता है, मतलब क्लास ली, फिर ट्रेनिंग पे चली गई, फिर वापस आके क्लास ले ली। तो और हमारे पास फ्रीडम भी है कि हम अपना टाइम स्लॉट एडजस्ट कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी से, कोई भी टाइम स्लॉट अपनी मर्ज़ी से एडजस्ट करके कि इस टाइम पे ये रख सकते हैं और इस टाइम पे ये रख लें, तो फिर वो टाइम बीच में से निकल आता है कि हम ट्रेनिंग कर सकें बीच में।
आप तीनों का इस तरह से ही है कि आप लोग मैनेज कर लेते हैं टाइम स्केड्यूल जो भी होता है उसके अकॉर्डिंग, जो आपका कोच यहाँ बता दें उसके अकॉर्डिंग, तो टीचर्स वगैरह सपोर्ट करते हैं उस लिहाज से?
जी या
मतलब अगर हमारे कॉम्पिटिशन्स हों, ऑब्वियसली उस टाइम तो हम क्लासेस नहीं ले सकते, तो मेरी टीचर्स, मैं साइकोलॉजी कर रही हूँ मेजर, तो मेरी टीचर्स बहुत सपोर्टिव हैं और मतलब क्लासेस वाली भी वो काफ़ी सपोर्ट देती हैं, फिर वो लीव्स वगैरह भी देती हैं। और वैसे भी F C liberal art university है, तो हमें ये फ्रीडम होता है कि हमने कौन से कोर्सेज़ पढ़ने हैं और कौन से टाइम पे, तो हम अपने ट्रेनिंग्स के हिसाब से वो एडजस्ट कर लेते हैं।
लिबरल आर्ट यूनिवर्सिटी, इसके बारे में थोड़ा सा बताएंगी?
लिबरल आर्ट मतलब हमारे पास एक फ्रीडम होता है कि हमने क्या मेजर्स लेने हैं और हमने किस तरह उसको मैनेज करना है। मतलब हमारे हमें यूनिवर्सिटी कोई कोर्सेज़ नहीं देता, हम हमारे अब अपनी मर्ज़ी से लेते हैं।
अपनी मर्ज़ी से आप मेजर्स जो होते हैं, यार हमें तो हमारी बार तो ऐसे नहीं था या हमारी यूनिवर्सिटी ऐसे नहीं थी, हमें तो जो दे दिया वो दे दिया, दो महीने हम खपते रहे ना, तो कहते हैं बस जो मिल गया मिल गया, आप इसी को चलाएं आप ना, तो इस तरह से ही करते हैं।
सब यूनिवर्सिटीज़ में ऐसे नहीं होता, यहाँ पर भी पाकिस्तान में भी एफ सी में होता है ऐसे, क्योंकि ये एक लिबरल आर्ट्स है तो हमें ये फ्रीडम मिलता है।
ये तो बहुत अच्छी बात है ना लिटरली। अच्छा मुझे ईशा, अभी आप कह रही थी कि आप साइकोलॉजी पढ़ रही हैं, तो जब आप Swimming की बात कर रहे थे तो आप कह रहे थे ये सिर्फ एक साइकोलॉजिकल एक इफेक्ट होता है कि हमें लग रहा होता है कि हम डिप्रेशन जो है रिलीव हो रहा होता है, तो ये एक अच्छा आप उसको ना रिलेट कर पा रही हैं अपनी फील्ड को और करियर को एक साथ, तो ये मुझे लगता है अच्छा मिसमैच नहीं है।
जी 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 जी, मैं जब Swimming कर रही थी मुझे बहुत ये लगता था कि मुझे साइकोलॉजी पढ़नी चाहिए। एक तो आपको लोगों को हेल्प करने में अच्छा लगता है और ऊपर से आपको मुझे लगता है कि आपकी खुद बहुत बड़ी हेल्प हो जाती है इस तरह।
खुद किस तरह से हेल्प होती है आपकी?
और मैं साइकोलॉजी पढ़ रही हूँ तो मुझे पता है कि वो क्या चीज़ें हैं जिससे मैंने अपने माइंड को रिलैक्स करना है। तो स्पेशली अगर मैं कॉम्पिटिशन्स पे जाती हूँ उससे पहले ये बहुत ज़रूरी होती है कि माइंड रिलैक्सेशन टेक्निक्स और ये सारी कुछ आपको पता हो, ताकि आप फिर रेस बेहतर तरीके से खेल सकते हैं।
ऐसे ही है, आउट ऑफ the course है, मुझे बताएं कैसे रिलैक्स कर सकती हूँ मैं खुद को?
मतलब आप, मेरा तो होता है, मैं सबसे पहले जब मैं सुबह उठती हूँ तो फिर मतलब जब मैंने अपनी नमाज़ वगैरह सब कुछ कर ली होती है तो मैं अपने आप को सॉन्ग से रिलैक्स करती हूँ। और आप थोड़ा सा अपने जो इन्वायरमेंट होता है उससे डिटैच करना पड़ता है कि उस चीज़ के बारे में सोचना नहीं होता। और जब बस डाइविंग ब्लॉक पे आप जाते हैं तो बस मैं तो अब ये बिलीव करती हूँ मेरे साथ कोई भी नहीं खड़ा और मैंने अपना सिर्फ बेस्ट टाइम देना है, तो उस तरह मेरा माइंड रिलैक्स होता है।
ये तो बहुत अच्छी बात है। अदीना, आप क्या करती हैं खुद को Motivate करने के लिए, रिलैक्समेंट के लिए?
To relax myself? ऑनेस्टली जब मेरा मैच शुरू हुआ था तो मैं तो बहुत डरी हुई थी, because मेरा पहला था, तो you just have to face the nerves. आप डरे हुए ही जाते हो और फिर बस एक दफ़ा शुरू होते हो तो बस शुरू हो जाते हो।
एक बार हार्ट बीट जो है ना वो ऊपर नीचे तो लाजमी होती है, आप जितना मर्जी वो चीज़ें कर कर आ जाओ, लेकिन कुछ चीज़ें होती हैं जो आपको किक ज़रूर देती हैं कि मैंने करना है और यहाँ से मैंने बैकवर्ड नहीं जाना है।
Out of control. Yeah yeah मैं भी साइकोलॉजी पढ़ रही हूँ।
तो आप क्या पढ़ रही हैं? आप भी psychology पढ़ रही हैं, तो फिर इससे थोड़ी सी हेल्प मिलती है आप लोगों को?
Yeah um I think yeah yeah
हम अप्लाई नहीं कर सकते ऐसे चीज़ को क्योंकि हम practice नहीं कर रहे हैं, लेकिन क्योंकि वो तो टर्म्स या थेरेटिकल होता है, लेकिन हमें इतना होता है कि हम साइकोलॉजी पढ़ रहे हैं तो शायद माइनर से हेल्प मिल जाए, ऐसे ही है।
नहीं, ये तो मतलब मेरी साइकोलॉजी के लिए अच्छा है ना बॉक्सिंग।
एग्जैक्टली, गुड वन।
<laughs> इसमें बस यही है।
तो वाफ़िया, आप क्या पढ़ रही हैं?
Data analyst.
अच्छा, तो घर वाले परेशान नहीं होते कभी कभी ऐसा हो जाता है ना, जी पी एस अच्छे ना आए हो तो कह रहे होते हैं थोड़ा सा साइड पे कर दो इसको या थोड़ी देर स्टॉप कर दो।
हम्म।
मेरी फैमिली ने मुझे स्पोर्ट्स में हमेशा हमेशा बहुत सपोर्ट की है और कभी आ, मतलब अब यूनिवर्सिटी में तो मेरा जी पी ए अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक सही अच्छा जा रहा है, लेकिन स्कूल लेवल पे भी जब भी मेरे ग्रेड्स ऊपर नीचे हुए मुझे कभी भी उन्होंने Swimming करने से रोका नहीं है, बल्कि मुझे मोटिवेशन ही बहुत ज़्यादा मिली है घर से।
पाँच साल से तो कर रही हैं आप। ये तो लिटरली बहुत अच्छी बात है। मुझे बताइए, यूनिवर्सिटी में टीचर्स ने सिखा कर तो नहीं ना भेजा किसी ने कि यही बातें कहनी है?
नहीं नहीं,
<laughs> अच्छा, हमारे पास लास्ट मिनट है, आप कोई मैसेज देना चाहेंगे जो नेक्स्ट जनरेशन आ रही है, जो जेन ज़ी अल्फ़ा हम कह रहे हैं आ रही है, वो स्पोर्ट्स की तरफ हम नहीं आ रहे हैं, हम गेमिंग की तरफ ज़्यादा जा रहे हैं और जो पैशन हमें चाहिए भी होता है हम उसको परसू नहीं कर पा रहे हैं, तो जल्दी जल्दी से एक एक मैसेज देते हैं।
मैं कहना चाहूँगी कि लड़कियों को आना चाहिए स्पोर्ट्स में, ताकि वो भी बता सके कि हम भी कुछ हैं। सिर्फ लड़कियां सिर्फ घर के कामों में अच्छी नहीं लगती हैं, लड़कियां बाहर निकल के भी अच्छी लगती हैं और स्पोर्ट्स खेलती हुई भी अच्छी लगती हैं।
बिल्कुल ऐसे ही है। बहुत अच्छी लगती है। खैर
ये हमने एक टैबू बनाया हुआ है कि लड़की बाहर जा रही है तो फिर एक गलत जगह जा रही है या गलत काम कर रही है। हमें चाहिए कि हम दिखाएं कि हम भी कुछ हैं और हम भी कुछ बन सकते हैं।
बिल्कुल इस तरह से, और आप प्रूव कर रहे हैं ये सब।
मेरे ख्याल से लड़कियों को स्पोर्ट्स करनी चाहिए, वो इसमें मेहनत करें और अपनी ट्रेनिंग्स करें तो वो बहुत आगे जा सकती हैं।
बेशक ऐसा ही है। अदीना?
यार, लड़कियां हमारी बहुत रेजिलिएंट हैं, वो फिट हैं, वो करना चाहती भी हैं। उनके घर वालों को उनको सपोर्ट करना चाहिए। जो यहाँ के बाप, बेटे और है ना शौहर, exactly, they need to support their women।
बिल्कुल पेट्रियार्की सोसाइटी जो हमारी है।
उनके लिए एक प्राइड होना चाहिए कि their women are doing something।
बिल्कुल ऐसे। बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में आने के लिए फर्स्टली, और best of luck for your future। और इसी के साथ मैं भी यही कहना चाहूँगी कि जो भी आपके घर वाले हैं, जो भी इदारे हैं, जब आपको लग रहा होता है कोई बच्चा या बच्ची इस फील्ड में माहिर है, अपने पैशन के साथ वो सिंसियर है, तो उनकी ज़िम्मेदारी होती है उनको सपोर्ट किया जाए और उनको आगे लेकर जाया जाए, क्योंकि यही हमारे मुल्क का मुस्तकबिल है, इन्हीं से हमारा नाम रोशन होगा।